जैशी किष्णा दोस्तो वियसरा फैमली में आपका स्वागत है दोस्तो 25 अक्टूबर को लगने वाला सूरिगरहन संपूर भारत में देखे आंशिक रूप से देखा जा सकेगा ये संपूर भारत में ही दिखाई देगा और ये सूरिगरहन काफी प्रभाफशाली रहने वा सूरिगरहन का सूतक काल का समय और सूरिगरहन किस समय पर प्रारम हो रहा है किस समय पर समापन होगा साथ ही क्या उपाय करना चाहिए और विशेश रूप से जो गर्वती महिला हैं उन्हें क्या साबधानी रखनी चाहिए उसकी संपूर जानकारी दी जाएगी तो इस कर लें बगलने बैल आइकन को भी दबा दें जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुश सके दोस्तों 25 अक्टूबर को लगने वाला सूर्य ग्रहन भारत में दिखाई देने वाला पहला सूर्य और आखरी सूर्य ग्रह देखे 24 अक्टूबर की रात को यानि दिवाली की रात को दो बचकर 29 मिनट से ही सूतक काल प्रारम हो जाएगा तो सूतक काल के दोरान जो मंदिर के कपाठ है वो बंद हो जाते हैं इसलिए आप 25 अक्टूबर की सुबह के समय भी कोई भी देवी देवताओं को सपर्ष नह हो जाते हैं तो आपको पाठ पूजा नहीं करनी है या सूतक काल के दोरान देखे आप पाठ पूजा नहीं कर सकते हैं या आप जो भी देवी देवताओं की फोटो है तस्वीर है उनको सपर्ष नहीं कर सकते हैं आप मन ही मन में मतलब पाठ पूजा कर सकते हैं मंतरों का ज में ही यानि 24 अक्टूबर की रात को ही आपको खाने पीने की चीजों में तुलसी जरूर डालनी है और विशेश कर पानी में आप जरूर तुलसी के पत्ते डाल कर रखें जो गर्वती महिलाय है वो विशेश रूप से साफधानी अवश्य रखें दोस्तो 25 अक्टूबर को ल पर लग रहा है तो इसलिए वहाँ पर देखा नहीं जा सकेगा लेकिन अधिकतर सभी राज्यों में ये सूर्य ग्रहन कहीं पर अधिक कहीं पर कम मतलब दिखाई जरूर देगा ये सूर्य ग्रहन देखे 25 अक्टूबर को दोपहर को दो बचकर 29 मिनट से मतलब ग्रहन प्रा सूर्य ग्रहन के तुररंत बाद लोगों को देखे 5 नान करना चाहिए स्नान किरने के बाद आप पाढ़ पुझा कर सकते हैं यानि मन ही मन में किसी भी मंत्र का जाप कर सकते हैं और ये सूर्य क्रहन देखे अमावस्य तितिती के दिल लगने जा रहा है तो इसी लिए इन मे देखें स्नान दान का बहुत अधिक विशेश महतु बताया जाता है तो आप सूरे से सम्मंदित वस्तों का दान करें गेहूं लाल वसूर की दाल लाल फल गुड इत्यादी का दान करना बहुत ही शेश रहता है साथ ही जो गर्वती महिलाएं हैं ग्रहंड से पहले ही अपना पीना जो भी कारे आपको करना है पहले ही कर लें ग्रहंड के दोरान सभी लोगों को देखे जो ग्रहंड के नियम होते हैं उनका पालन अवश्य करना चाहिए यानि खाना पीना सोना वर्जित माना जाता है इस समय पर खाना पकाना कोई भी कारे करना वर्जित माना गया है आप केवल मंत्रों का जाब कर सकते हैं। साथी दोस्तों शास्त्रों में बताया गया है कि देखके गिरहन के बाद मनुष्य का शरीर अपवित्र हो जाता है। इसलिए स्नान करना बेहद ही जरूरी माना गया है। और विशेष रूप से जो गर्वती महिलाए हैं वो सनान अवश्य करें और अपने कपड़ों को मतलब बदले या उन कपड़ों को जो कपड़े आपने ग्रहन से पहले पैन रखे थे उन कपड़ों को भी दान करना शेष रहता है। दोस्तों सूर्य ग्रहन राहू और केतू के कारण लगता है इससे नकारात्म कुर्जा का प्रभाव बढ़ जाता है और ग्रहन के दोरान घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए विशेश उपल जो गर्वती महिलाएं हैं उन्हें घर के अंदर ही रहना चाहिए इसके अलावा जो भूल चूक से अगर आप कुछ खा लेते हैं या कोई गलती कर बैठते हैं तो उसका प्रभाव आपके होने वाले बच्चे पर नहीं पड़ता है इसके अलावा गर्वती महिलाएं कोई भी लाल वस्तू लेकर अपने सिर के उपर से साथ बार उसार कर उसे रख दें और ग् ग्रहंट के दोरान उसे रख दें और ग्रहंट समाप्थ होने के बाद उसे पीपल के व्रिक्ष के नीचे रखें ऐसा करना भी आपके लिए बहुत ही शेष रहेगा साथ ही दोस्तों ये सूरे ग्रहंट देखें सभी राशियों पर इसका प्रभाब देखने को मिलेगा परन्तु छे राशियों के बहुत ही शेष रहेगा उनको अचानक से धनलाप के योग बनेंगे आर्थी क्षेत्र मजूद होगा संतान सुक के योग बनेंगे परन्तु अन्ने जो छे राशियां हैं उनके लिए थोड़ी सी साफधानी अवश्य रखनी होगी उनको भी धनलाप के बहुत अच्छे योग हैं परन्तु उन्हें थोड़ा सा अपने स्वास्ते का और वाहन चलाते समय आपको ध्यान अवश्य रखना है क्योंकि दुरगटना होने क और साथ ही लड़ाई जगड़े के योग भी बने हुएं दोस्तों सबसे पहले हम उन छे राशियों की जानकारी दे रहें जिनके लिए ये सूरिगरहन बहुत ही शेश रहेगा इन भागेशाली राशियों में सबसे पहली जो राशी है मेश कर्क सिंग धनू कुम और मीन य चे राशिया ऐसी हैं जिनके लिए सूरिगरहन बहुत थी लापकारी रहेगा साथ ही सूरेके मंत्रों का जाब करे दानपून अवश्य करे तो निश्य थी आपके लिए और अधिक लापकारी रहेगा ये बहुत अँच्छ योग हैं परंतु थोड़े से आपको ग्रहों के प्रभाव के कारण आप अपने क्रोध पर नियंतर लखे कोई भी लेंदेन कर रहे हैं तो सोच विचार कर अवश्य करें इन राशियों में सबसे पहली जो राशी है वो है तुला राशी सूर्य क्रहन के दोरान देखें सूर्य तुला राशी में रहेंगे इसलिए तुला रा अगर आपको कुछ समझ ना आया हो तो आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं साथ ही दोस्तों ये वीडियो अगर आपको helpful लगता है तो किसी भी अपने relative खासकर जो गर्वती है उसको शेयर जरू करें आप सभी को जैशी कृष्णा